गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम कविता मेरा राजमहल पढ़ेंगे। आइए इसको पढ़ते हैं। तुम इसे झोंपड़ी कहते हो, मुझको लगता यह राजमहल, मिट्टी की सौंधी सी खुशबू महके इसमें हर छिन हर पल। इसके छप्पर की बेलों पर लदते लौकी और सीताफल, आँगन के पेड़ों पर लगते नींबू जामुन मोटे कटहल। इसमें बढ़ती है प्रेमलता, द्वेषों की खरपतवार नहीं, पर उस घर को मरघट समझो जिसमें पलता हो प्यार नहीं। इसमें है माँ का प्यार बसा, दादी का मधुर दुलार बसा, भाई बहनों का स्नेह भाव मेरा सारा संसार बसा। छल कपट जहाँ पर बसते हैं उसको तुम कहते राजमहल, ममता का नाम नहीं जिसमें नकली नकली जिसकी हलचल। जिसमें रहता हो प्यार नहीं वह राजमहल भी है खंडहर, जिसमें जलती है स्नेह शिखा बन जाता राजमहल वह घर। तो आइए इस कविता का भावार्थ समझ लें, इसे समझते हैं हम। तो आइए देखते हैं। तुम इसे झोंपड़ी कहते हो, मुझको लगता यह राजमहल, मिट्टी की सौंधी सी खुशबू महके इसमें हर छिन हर पल। कवि कहते हैं यहाँ पर इन पंक्तियों में कि लोग इसे झोपड़ी कहते हो चाहे भले ही, लेकिन मुझे यह अपना घर जो है वो कैसा लगता है, राजमहल लगता है। यहाँ पर मिट्टी की सौंधी सौंधी खुशबू आती है और हर समय हर पल पूरे वातावरण को सुगंधित कर कर रखती है। तो कवि को एक छोटी सी झोपड़ी भी कैसी लग रही है, राजमहल लग रही है। क्यों? क्योंकि उसमें अपनापन है, वहाँ हर समय अपनी मिट्टी की भावना है, मतलब अपनी मिट्टी से अपनापन है और हर समय वो वातावरण जो है वो बहुत सुख पहुँचाने वाला है। आगे देखिए, इसके छप्पर की बेलों पर लदते लौकी और सीताफल, आँगन के पेड़ों पर लगते नींबू जामुन मोटे कटहल। कवि आगे बताता है कि इस घर के छप्पर, छप्पर जो होता है ना बेटा, खपरेल वाली जो छत होती है ऊपर, उसके छप्पर पर बेलों पर क्या क्या लगता है, लौकी और सीताफल लगता है। आँगन के पेड़ों पर लगते, जो उसके आँगन के पेड़ हैं उसके बारे में बता रहे हैं कि वहाँ कौन कौन से पेड़ हैं, नींबू, जामुन और कटहल के पेड़ हैं और उन पेड़ों में फल लगते हैं। कौन कौन से? नींबू, जामुन और कटहल लगते हैं।
इसमें बढ़ती है प्रेमलता, द्वेषों की खरपतवार नहीं, पर उस घर को मरघट समझो जिसमें पलता हो प्यार नहीं। कवि यहाँ पर कहते हैं कि कहाँ उसके घर में क्या बढ़ती है? प्रेमलता बढ़ रही है। वहाँ पर द्वेषों के एक दूसरे से ईर्ष्या भाव और मतलब ऐसी भावना जो एक दूसरे के लिए नुकसानदायक हो, ऐसी वहाँ पर कोई भी भावना नहीं है। वहाँ के रहने वाले जो लोग हैं आपस में कैसे रह रहे हैं? मिलजुल कर रह रहे हैं। तो वहाँ प्रेम रूपी लता जो है वो दिनों दिन बढ़े जा रही है। वहाँ पर द्वेषों के एक दूसरे से कष्ट परेशानियों मतलब एक दूसरे से किसी भी प्रकार की बुराई की भावना वहाँ पर नहीं है। तो खरपतवार का क्या मतलब? बेकार घास, मतलब द्वेषों का वहाँ कोई, द्वेषों रूपी कोई भी खरपतवार वहाँ पर नहीं है, कोई व्यर्थ की ऐसी भावना नहीं है उस घर में। पर उस घर को मरघट समझो जिसमें पलता हो प्यार नहीं। कवि कहते हैं कि ऐसा घर जहाँ पे लोगों में एक दूसरे के साथ प्यार नहीं है, मेल जोल की भावना नहीं है, ऐसा घर जो है वो कैसा है? एक मरघट के समान है। इसमें है माँ का प्यार बसा, दादी का मधुर दुलार बसा, भाई बहनों का स्नेह भाव, मेरा सारा संसार बसा। किसी भी घर में जब एक परिवार रहते हैं तो उसके बारे में कवि बोल रहे हैं कि इस छोटे से घर में माँ का प्यार है, दादी का मधुर दुलार है। हम जो भाई बहन हैं एक साथ मिलके जो वहाँ पर समय बिताते हैं, एक दूसरे के साथ जो उनका प्रेम भाव है वो हमें इस घर में मिलता है। तो कवि कहते हैं कि इस छोटे से घर में ही उनका सारा संसार जो है वो बसा हुआ है। अब कवि आगे कहते हैं कि छल कपट जहाँ पर बसते हैं उसको तुम कहते राजमहल, ममता का नाम नहीं जिसमें, नकली नकली जिसकी हलचल। बच्चों, जो वास्तविकता में राजमहल यहाँ बड़े बड़े घरों की बात की जा रही है, वहाँ पर बोलते हैं कि ऐसे घर जो मतलब पैसे से तो अमीर है, वहाँ के रहने वाले लोग पैसे से तो अमीर हैं, लेकिन उनके मन में एक दूसरे के लिए प्यार नहीं है। उनके मन में एक दूसरे के लिए छल है, कपट है, मतलब धोखा है एक दूसरे के लिए, थोड़ा भी प्रेम नहीं है आपस में। तो क्या हम ऐसे घर को राजमहल कह सकते हैं जहाँ पर थोड़ा भी ममता का नाम नहीं है और जितनी भी है वहाँ आपसी तालमेल सब नकली है। नकली नकली जिसकी हलचल, मतलब वहाँ जो आपस में व्यवहार किया जा रहा है वो भी नकली है, वहाँ वास्तविकता में प्रेम नहीं है, वहाँ पर सिर्फ दिखावा है। कवि का ये कहना है कि छल कपट जहाँ पर बसते हैं उसको तुम कहते राजमहल, ममता का नाम नहीं जिसमें, नकली नकली जिसकी हलचल। तो क्या ऐसा घर राजमहल कहला सकता है जहाँ एक नकली व्यवहार हो, एक दूसरे के साथ नकली प्रेम प्यार हो, जहाँ धोखा हो, उसको हम राजमहल नहीं कह सकते। आगे देखते हैं।
जिसमें रहता हो प्यार नहीं, वह राजमहल भी है खंडहर। जिसमें जलती है स्नेह शिखा, बन जाता राजमहल वह घर। आगे कवि कहते हैं कि जिसमें रहता हो प्यार नहीं, ऐसा घर जहाँ में आपस में लोगों में प्रेम प्यार नहीं है, वे आपस में मिलजुल कर नहीं रहते हैं, ऐसा राजमहल भी जो है वो एक खंडहर के समान होता है। खंडहर मतलब टूटा फूटा घर। जिसमें जलती है स्नेह शिखा, बन जाता राजमहल वह घर। कवि कहते हैं, ऐसा घर जहाँ पर हर समय प्रेम की लौ जलती है, मतलब लोगों में आपसी प्रेम होता है, ऐसा बन जाता राजमहल वह घर। एक साधारण सा छोटा सा घर भी वो क्या बन जाता है, राजमहल के समान बन जाता है। तो कवि का क्या कहना है, जो कविता को लिखने वाले हैं उनका ये कहना है कि घर वहाँ के रहने वाले लोगों से होता है, उनके आपस के व्यवहार और प्रेम भाव से होता है, है ना। क्योंकि बड़े-बड़े घरों में तो हमें आपसी प्रेम प्यार भी देखने को नहीं मिलते। तो कुल मिला के बात इतनी है कि हम अपने घर में जहाँ रहते हैं हमें हमेशा आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए, हमें आपस में प्रेम भाव बनना चाहिए, हमेशा होना चाहिए, जिससे हमारा एक छोटा सा वो जो घर है वो हमेशा कैसा दिखे, एक राजमहल के समान सभी सुखों से पूर्ण दिखे। तो बच्चों, ये थी आपकी कविता मेरा राजमहल। आप इसको ध्यान से पढ़िए और समझिए। इस वीडियो के साथ आपको जो होमवर्क दिया जा रहा है, कठिन शब्द वगैरह और शब्दार्थ, उसे आप अपनी क्लास वर्क कॉपी में लिख लें। धन्यवाद।